हेलो, Rajasthani Rekha ki Rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
अगर घर में कोई सब्ज़ी ना हो और आपको कुछ चटपटा सा खाने का मन करे तो आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई ली। कढ़ाई में दो से तीन चम्मच सरसों का तेल ऐड करेंगे। जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, गैस की फ्लेम लो कर देंगे। उसके बाद हम इसमें आधा चम्मच जीरा डाल देंगे और आधा चम्मच ही हम इसमें राई डालेंगे। राई जीरा अच्छे से चटक गया है तो उसके बाद हम इसमें दो सूखी लाल मिर्च डाल देंगे। सूखी लाल मिर्च इसमें ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं। लाल मिर्च डालने के बाद हम इसे एक बार चला लेंगे ताकि लाल मिर्च हमारी अच्छे से भुन जाए और इसका जो तीखापन है वो कम हो जाए। उसके बाद हम इसमें हरी मिर्च ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे दो हरी मिर्च लिए, इसको बारीक काट के ले लिया और हरी मिर्च को हम तब तक भूनेंगे जब तक ये इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। और ये देखिए हरी मिर्च हमारी अच्छे से भून चुकी है तो अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे एक प्याज लिया, प्याज को बारीक काट के ले लिया। प्याज डालने के बाद हम इसे एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे जब तक ये ट्रांसपेरेंट सा नहीं हो जाता। आज हम ये दही तड़का बना रहे हैं, ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है, इसे बनाना बहुत आसान है और सिर्फ दो से तीन मिनट में ये बनके तैयार हो जाता है। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो ये देखिए प्याज हमारे भुन चुके हैं तो अब हम इसमें मसाले ऐड कर देंगे। प्याज को इतना ही भूनना है, बाकी के प्याज आपके बाद में भुन जाएँगे जब आप इसमें मसाले ऐड करेंगे। जब मसाले भुनेंगे तब प्याज भी साथ में भुन जाएँगे। तो अब हम इसमें चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और चौथाई चम्मच ही हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। एक चम्मच मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर लिया है और थोड़ा सा हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे जिससे कि इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसे एक से दो मिनट के लिए भून देंगे। जब तक ये मसाले भून रहे हैं तब तक हम दही तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे दही लिया है, दही को अच्छे से फेंट लेना है कि इसमें बिल्कुल भी दाने ना रहे और ये एकदम स्मूथ बन के तैयार हो जाए। इसे आप तब भी बना सकते हैं कि आप कहीं बाहर गए हो या थके हुए हो और आपका सब्ज़ी बनाने का बिल्कुल मन नहीं है, थकान है, तो भी आप इसे बना सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। आप इसे रोटी, पराठे, पूरी, चावल किसी के साथ सर्व कीजिए, बहुत पसंद आएगा। तो ये देखिए दही को हमने अच्छे से फेंट के तैयार कर लिया और अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो ये देखिए मसाले भी हमारे अच्छे से भुन चुके हैं, तेल इसमें पूरी तरह से अलग हो गया है। तो एक बार हम मसालों को चला लेंगे, उसके बाद जो हमने दही फेंट के रखा वो इसमें ऐड कर देंगे। तो दही को डालने के बाद इसे हमें लगातार चलाते रहना है। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे पानी ऐड नहीं किया है। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और तब तक चलाते रहेंगे जब तक कि इसमें उबाल नहीं आ जाता। अगर आपने दही को चलाना छोड़ दिया तो दही फट सकता है और इसका जो फिर टेस्ट आएगा वो अच्छा नहीं आएगा। तो आप इसे दो तरीके से बना सकते हैं। अगर आप चाहे तो जब हमने प्याज भुने थे उसी टाइम दही ऐड किया था, उस टाइम आप गैस बंद कर दीजिए और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इसमें कटा हुआ हरा धनिया डाल दीजिए और ये हमारा मज़ेदार सा दही तड़का बन के तैयार हो जाएगा। मैं आज इसको थोड़ा सा अलग तरीके से बना रही हूँ, इसीलिए मैंने गैस की फ्लेम को ऑन रखा और इसे हम तब तक पकाएँगे जब तक कि इसमें उबाल नहीं आ जाता।
और जैसे जैसे ये पकता जाएगा, इसका कलर चेंज होता जाएगा और ये देखिए दही में अच्छे से उबाल आ गया है। तो अब गैस की फ्लेम हम लो कर देंगे और लो फ्लेम पे हम इसे एक से दो मिनट के लिए और पका लेंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं और थोड़ा सा हम इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसमें कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। लीजिए, तैयार है हमारा मज़ेदार सा दही तड़का। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स सभी के साथ शेयर ज़रूर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।